ये देखो काव्या, शिवांश और नैनी तीनों बैठे हैं। और शिवांश, आज हम केक की जगह क्या लेके आए हैं?
आइसक्रीम।
हाँ तो आइसक्रीम का फैमिली पैक ले आए क्योंकि केक जो है ना वो उतना अच्छा भी नहीं लगता और
मैं लाई ये बार बार बर्बन और भाई साहब उठा के लाए इतना सा किंडर जॉय उसी गले तक ही नहीं पहुँचा।
बर्बन। ये बेवकूफ़ है। ये बेवकूफ़ लड़का है।
क्या निकला उसमें दिखाऊँ आपको? देखो।
ये निकला उसके अंदर।
ए, एरोप्लेन चलानी है
देखो। और ये डेकोरेशन जो है ना इतनी सी हमने कंप्लीट कर दी थी। इसमें से कुछ बलून्स फूट भी चुके बीच बीच के ब्लू निकल गए इसमें से भी गए।
वापस बड़ा करे साहब को।
क्योंकि बच्चे ना ये करने लग जाते हैं जिद। शिवांश मान जा। तो अब मैं बनाऊँगी खाना वाना और थोड़ी देर में आइसक्रीम जो है ना वो सेट हो जाती है। उसके बाद काट के आइसक्रीम बच्चों को दे दूँगी। केक की जगह ही हो जाएगी वो केक कट होना, आइसक्रीम काटना, एक ही बात है है ना? मतलब केक उतना फॉर्मेलिटी के लिए कल काट लिया था और अब शिवांश ने कहा कि मम्मी आइसक्रीम ज़्यादा अच्छी लगती है तो फिर सोचा चलो आइसक्रीम ले लेते हैं। और ये क्या कर रखा है मेरे बच्चों ने? ये ये देखो, इसके अंदर ना, इसके अंदर छुपा रखी थी। और इसमें कांच है ना, इसलिए छुपा गए शायद कि लग ना जाए। इसे काफ़ी अच्छी लग रही है बोतल छोटी सी। द्वारका से लेके आए थे। तो जी यहाँ पर मैं बना रही हूँ शाही पनीर की सब्ज़ी और कमेंट्स आए थे जिस दिन वो व्लॉग गया था बर्थडे का, उस दिन की घिया की सब्ज़ी और चीले कौन बनाता है बर्थडे में। तो हम लोगों के यहाँ पे शाम के टाइम पे जब बर्थडे सेलिब्रेट होता है उसी टाइम पर कुछ अच्छा बनाया जाता है। सुबह के टाइम पे तो ऐसे ही जो मन किया बच्चों ने जो भी चूज़ किया वो बना देते हैं। तो यहाँ पर मैं ग्रेवी के लिए ये जो है ना प्याज और टमाटर ये दोनों फ्राई कर रही हूँ एक बार और बच्चों ने चला रखा है स्पीकर, गाने चले हुए हैं साथ में, इसलिए मैंने इसकी साउंड जो है ना वो म्यूट कर दिया। बच्चे बोल रहे थे कि मम्मी यहाँ पे साउंड म्यूट कर देना आप, हम गाने चला लेंगे। मैंने कहा चलो कोई बात नहीं चला लो। और थोड़ी सी मैंने प्याज कट करके रखी थी बारीक बारीक और ये जो है ना ये प्याज और टमाटर ये दोनों एकदम सिक चुके थे तो मैंने इनको निकाल लिया, मतलब अच्छे से फ्राई हो गए थे। अभी ठंडे होंगे ना उसके बाद में इनको पीसना है और जब तक ये प्याज भुन जाएगी, मतलब मेरी ये जो पनीर की सब्ज़ी जब भी मैं बनाती हूँ ना ये बीस मिनट में बनकर तैयार हो जाती है, मतलब साथ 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 सारा काम चलता रहता है। पनीर भी मैंने साथ साथ में काट लिया था और ज़्यादा पनीर नहीं लेके आई थी, एक पाव पनीर है और हम लोगों में बहुत है इतना, क्योंकि पता है इस बच्चे अब खाएँगे और सुबह खाएँगे, दोनों टाइम काफ़ी रहेगा इनके लिए, क्योंकि कई चीज़ें हो जाती है ना, छोटा मोटा छोटा मोटा कुछ मार्केट से और भी एक्स्ट्रा ले आए थे तो वो सब खाने में फिर ये सब्ज़ी और रोटी थोड़ी कम ही खाई जाएगी। तो यहाँ पर मैंने जो ये प्याज और टमाटर मैंने पीस कर रखा था ना, वो मैंने मिक्सर में निकाल लिया है। अब मैं इसको पीस कर नहीं मतलब फ्राई करके रखा था, अब मैं इसको पीसने वाली हूँ। मिक्सी लगा दी और मेरी मिक्सी जो है ना ये थोड़ी बूढ़ी हो गई, मतलब थोड़ी क्या बहुत ज़्यादा हो गई, ये कम काम करती है अब। तो इसमें से ना मेरे को ठीक करवा के लाना पड़ेगा। इसमें से ना थोड़ा सा जार में से पानी लीक निकल, लीक हो रहा था, पानी निकल रहा था। तो वो मेरे को सबसे ज़्यादा परेशान कर रहा था। आज जब मैंने मसाला पीसा ना, बहुत परेशान किया उसने। और अभी मैंने निकाला है दूध, क्योंकि मैं इसमें से मलाई निकालने वाली हूँ। और जब भी मैं शाही पनीर की सब्ज़ी बनाती हूँ, उसमें मलाई जो है ना, वो ज़रूर ऐड करती हूँ। ये देखो मैंने मलाई निकाल ली है, लेकिन एक बार के लिए फिर बस वही था कि मैं कटोरी में निकाल के रख लेती हूँ। जैसे ही ग्रेवी पीस जाएगी ना, उसके बाद में मैं इसको ऐड करती हूँ। और अब अपना हाथ धो लेते हैं और हाथ धो करके थोड़ा सा पानी मैंने मिक्सर में डाला है क्योंकि अच्छे से पीस जाए मिक्सी में, आपको मैंने बताया ही ख़राब हो चुकी है। बहुत कम पीसती है, बहुत मेहनत लगानी पड़ती है पीसने में। तो ये देखो, यहाँ पर मेरी जो ग्रेवी के लिए प्याज टमाटर मैंने लिए थे वो पीस कर तैयार हैं। नैनी साथ साथ शूट कर रही थी, उसको आज बड़ा चाव लगा था शूट करने का <laughs> और ये देखो नीचे से पानी निकला है इसमें। अब मैंने डाल दिया इसमें ये ग्रेवी और प्याज मैंने कट करके ये तड़के में डालना कहाँ से सीखा, जब हम लोग आए थे ना द्वारिका से, जब मैंने जो खाना पैक करवाया था ना जिस होटल से, तो मैं और मम्मी गए थे, तो वहाँ पर इस तरीके से प्याज डाली थी उन्होंने भैया ने और सब्ज़ी काफ़ी टेस्टी बनी थी, तो मैंने उनसे ये वाली ट्रिक ले ली। तो यहाँ पर पनीर मेरा एकदम कट कर तैयार है और अभी मैं ये जो आपने देखा होगा पनीर के ऊपर काला सा कुछ, ये और कुछ नहीं है, यहाँ पर मैंने चमचा रख दिया था, तो उसके कारण से सब्ज़ी का ही कुछ लगा है, प्याज वगैरह कुछ भी भून करके लग गया होगा। तो अभी मैंने यहाँ पर मलाई ऐड कर दी है, अब थोड़ी देर इसको पकाएँगे। मसाले मैंने डाल दिए थे धनिया और थोड़ी सी लाल मिर्ची डाली है, हल्दी डाली है और थोड़ा सा मैंने सब्जी मसाला इसमें डाला है। मतलब सब्जी मसाला कोई भी डाल देती हूँ मैं सब्जी में जो डालते हैं वो, जैसे कि सा, सांभर मसाला भी मैं ऐड कर देती हूँ कई बार, क्योंकि उसकी खुशबू भी बच्चों को काफ़ी अच्छी लगती है। तो यहाँ पर देखो नैनी ही यहाँ पर शूट कर रही है ना, थोड़ा सा पनीर को दबा के दिखा रही है। उसने येलो कलर का नेल पेंट भी लगाया, मैंने उसको डांटा नहीं, मैंने कहा चलो कोई बात नहीं, बच्चे हैं कभी कभी कर लेना चाहिए। और यहाँ मैंने ग्रेवी में पानी डाल दिया था, अब मुझे लगाना है आटा, तो मैं आटा लगा दूँगी और साथ साथ रोटियाँ भी सेक कर रख दूँगी। और ये मैं कसूरी मेथी इसमें ऐड करने वाली हूँ। तो जी आटा लगाना शुरू कर दिया है और अब की बार आटा जो नए गेहूँ का पिसवाया ना, ये काफ़ी अच्छा है। पहले वाला आटा था ना, उसमें बहुत देर लग जाती थी, उसमें जैसे मैं आटा लगाती रहती थी बहुत टाइम लगता था लोच आने में, हम लोगों के यहाँ पे लोच बोलते हैं उसको। और ये देखिए पानी में जो ग्रेवी डाली थी ना, उसमें बॉयल आ चुका है। अब मैं इसमें पनीर ऐड करने वाली हूँ। और यहाँ पर नैनी ने जिद की पनीर ऐड करने की, तो उसी ने किया, बीच में मैंने उससे लिया क्योंकि उसके हाथ में जलने का डर लग रहा था मुझे। मैं आटा लगा रही थी तो बीच में उसने मेरे से पूछा, मम्मी आप पनीर डाल दूँ? मैंने कहा डाल दे। तो उसने डालते टाइम फिर थोड़ा सा डर तो लगता है, हर एक माँ को लगता है यार कहीं हाथ ना जला ले। तो जी मेरा किचन का काम कंप्लीट। और अब अगर कुछ आता है इंसेक्ट्स वगैरह तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि अब मेरा खाना जो है वो कंप्लीट बन चुका है। और अब करते हैं अपना केक कटिंग की तैयारी, क्योंकि बच्चे बहुत वेट कर रहे हैं। और ये गैस देखो पूरी साफ़ हो चुकी। अब चलते हैं अपना ट्राईपोड उठाते हैं, है ना? चलो लाइट बंद कर दूँ मैं। तो जी हमारा जो है वो काफ़ी सिंपल सा है, यूट्यूब पर आप लोग देखते हो, वैसा कुछ नहीं है। उससे बहुत ज़्यादा सिंपल हमारा केक कटिंग होगा। केक जो है क्या होगा?
और अच्छा भी होगा। अच्छा।
अच्छा भी होगा। इधर आने। तो केक जो है वो है हमारा ये वनीला फ्लेवर का।
और ये हम केक के ऊपर लगाए। केक के ऊपर एरोप्लेन लगाएँगे।
एरोप्लेन लगाएगा shivansh, इधर आ जा।
नहीं लगाएँगे।
तो हम तीनों लगे हैं अपना आइसक्रीम का पैक खोलने के लिए। और ये जो बारिश होती है उसके बाद में जो बोलते हैं ना मेंढक वगैरह, उनके बोलने की आवाज़ बहुत ज़्यादा तेज़ थी, बहुत ज़्यादा। मतलब मैं अब वॉइस दे रही थी ना उस टाइम पे, मैंने देखा वीडियो एडिट कर रही थी तब कि कितने ज़ोरों से इनकी आवाज़ आ रही है। तो मैंने फिर साउंड म्यूट करके सोचा कि चलो वॉइस जो है ना वो कर देते हैं। और काव्या आई थी शाम को, लेकिन उसकी माँ ने कहा था कि इसको आइसक्रीम वगैरह कुछ नहीं खिलाना है क्योंकि उसकी तबीयत ख़राब हो रखी थी। तो उसको बस चॉकलेट वगैरह और सूखे जो भी आइटम थे ना वो दे करके मैंने बोला कि बेटा तू ये खा ले, और जैसे वो सही हो जाएगी ना तो उसके बाद में उसको आइसक्रीम डाल ले करके और खिला देंगे। यह ऐसा मैंने सोचा कि बाद में खिला दूँगी क्योंकि फिर उसकी तबीयत ज़्यादा डाउन हो जाती ना तो थोड़ा सही नहीं था, उसका सब कुछ बंद कर रखा है इस तरीके की चीज़ें खाना, तो उसको भेज दिया था। और लास्ट में हमने नीचे आइसक्रीम रख के खोली क्योंकि ऊपर चेयर पे ना खुली नहीं रही थी और मेरी टेबल जो है ना वो नीचे है और टेबल एक आदमी से आ नहीं सकती, इतनी बड़ी है। तो फिर मैंने सोचा चलो इसी पे काट लेंगे। और shivansh यहाँ पर ना चक करके देख रहा है, बीच बीच में उंगली से चाट रहा है। वैसे किसी और को खानी भी नहीं है, हमें ही खानी है। तो मैंने सोचा चलो बच्चा खुश रहना चाहिए, चाहे चाटे तो चाट लेगा, क्या होगा। तो यहाँ पर shivansh को बोला मैंने चल तू आइसक्रीम कट कर ले। ये कह रहा था मम्मी इसके ऊपर कैंडल जला ले क्या, मैंने कहा ये सारी मेल्ट हो जाएगी कैंडल जलाते ही। और ये इसी की चॉइस थी। केक जो है ना वो इसको इतना ज़्यादा पसंद नहीं आया। और वैसे मैं बढ़िया वाला इसकी पसंद का जो ये चॉकलेट केक खाता है ना वो लेकर गई थी, लेकिन फिर भी इसको पसंद नहीं आया। और यहाँ पर ये देखो बर्थडे में सेलिब्रेट करने के लिए ये खुद सामने आए हैं। और मैं यही चीज़ उस दिन कह रही थी कि जब स्कूल में गए तो उस टाइम पर भी सिर्फ इस चीज़ को ध्यान में रखा जाता ना कि मेरा बच्चा है और मुझे करना है उसके मन के लिए, तो मेरे ख्याल से कुछ भी दिक्कत नहीं होती। लेकिन फिर भी यही बात कि हाँ भाई मैं बोलूँगी तब होएगा, तब तो पहले जैसी बात तो नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर बस मैंने इसको shivansh को बोला, मैंने कहा पैर छूने हैं, मैंने खुद ने कहा था पैर छूने हैं shivansh, तब इसको याद आया था। और मुझे बच्चों से इनका जो भी रिश्ता हो उससे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बात मेरी माइंड की है और आप लोग भी बस वही बोल रहे हो कि आप लोग मेरे को मतलब सजेशंस दे रहे हो और मुझे पता है, मैं अगर आपकी जगह होती तो यही सजेशंस मैं भी देती, लेकिन बस ये है कि खुद का मन माने जब ना। और देखते हैं जो भी है, इस टॉपिक को बंद करती हूँ यहीं पर, क्योंकि मैं आज के दिन वैसे इस बात को छेड़ना नहीं चाहती थी। यहाँ बीच में आए तो मुझे यहाँ पर क्लियर करना पड़ा। तो ये देखिए हमारा जो आइसक्रीम काटने का जो प्रोग्राम था वो हो चुका है। केक कटिंग हमारी कुछ इस तरीके से हुई है और shivansh के फेस के ऊपर बहुत सारी आइसक्रीम लग गई है और ये खुद से भी लगा रहा है देखो। और एक चीज़ मैं और कह रही थी आप लोगों को कि यहाँ पर ये आइसक्रीम वाला जो हमने कॉन्सेप्ट रखा ना, ये गलत रखा, मुझे बाद में लगा कि ये गलत था, क्योंकि shivansh ने आइसक्रीम खाई, नेक्स्ट डे उसको बुखार हो गया और थोड़ा नहीं मतलब बहुत ज़ोर से उसको बुखार हुआ, उसकी तबीयत ख़राब हुई, नैनी के भी दिक्कत हुई। तो मुझे बाद में लगा कि हाँ बच्चों की पूरी बात भी नहीं माननी चाहिए, क्योंकि फिर दोनों की तबीयत ख़राब हुई ना तो वो थोड़ा सा ना दिमाग में टेंशन देने वाला था। वैसे shivansh की तबीयत ठीक है फ़िलहाल, लेकिन बर्थडे के नेक्स्ट डे उसको बहुत ज़ोर से बुखार था। और आज ये व्लॉग आ रहा है, अट्ठाईस को आ रहा है शायद, हाँ अट्ठाईस तारीख आज, तो आज उसकी तबीयत में काफ़ी सुधार है। पच्चीस तारीख का व्लॉग, छब्बीस सत्ताईस दो दिन मैं एडिट नहीं कर पाई, मेरा मूड नहीं था बिल्कुल भी, लेकिन आज मैंने एडिट किया और मैंने सोचा चलो मैं आप लोगों के साथ में शेयर करती हूँ ये वाला व्लॉग।
मम्मी बोले।
बाद में नहीं, नहीं फोड़ना, नहीं, नहीं फोड़ना। लो जी आप लोग भी ये हमारा स्पेशल केक खा लीजिए, ठीक है। और क्या लग गया, ये मैंने कागज चाटा ना वो लग गया, ये मैंने अच्छा रखा था झूठा नहीं, आप लोग भी खा सकते हो।